पावस्टार पवंस सिंग और अक्छरा सिंग जब रिलेशन्सिप में थे जो कि अक्छरा सिंग ने पहले ही मीडिया में आके कहा था और अब पावस्टार पवंसosing के किसी अपने नहीं किसी खास वेक्ती नहीं उस चीज को वािरल किया है और ये viral इतना खतरनाक है कि उसे viral करने से पहले ये नहीं सोचा कि हम जिस सक्स का audio viral कर रहे हैं, जिस सक्स का नाम बदनाम करने की कोसिस कर रहे हैं, इसका effect कितना गंदा जाएगा और ये बातचीत पूरी पारिवारिक है, जैसे एक बड़ा भाई, एक छोटा भाई से बात करत हैं और इसमें तमाम बड़े सुपरस्टारों का जिक्र किया गया है, चाहे निरहुआ हो, चाहे रवी किशन हो, या खिसाडी लाली आदब हो, और पावस्टार पावन सिंग से बात हो रही है, और खास बात अक्षरा सिंग को लेकर बात हो रही है, और कई सारे मुद्दे पर बात हो रही है, और इतना पारिवारी जो मैटर होता है, उसको लेकर बातचीत हो रही है, और ये ओडियो अब पूरे मीडिया के सामने आ चुका है, हलाकि हम इस ओडियो की पुस्टी नहीं करते हैं, इसमें पावस्टार पावन सिंग का आवाज है, या फिर नहीं है, गुड़ू सिंग का आवाज है, या फिर नहीं है, इसके हम पूस्टी नहीं करते हैं, लेकिन जिस तरीकी से मार्केट में ये स्प्लिट हो रहा है, उससे लग रहा है कि ओडियो की जाच होनी चाहिए, तो जी हाँ, नमस्कार मैं नीचू, स्वागत करता हम सभी का अपनी चानल भोचपुरी, गौसिप पे तो जी हाँ, चाहिए, तो सब्सक्राइब नहीं क्या है, तो नीचे जलाल बटन दिख रहा होगा नाज पर क्लिक, ठोक दो तो जी हाँ, पावस्टार परवन सिंग, नाम, कोंट्रोवर्सी, विबाद, हर जगा कुछ ना कुछ होता ही रह होते हैं, कहीं तलाक वाला जो मुद्दा चल रहा हो सकता है, उसके पहले वाला जो स्टार्टिंग का मुद्दा है, वो वाला बातचीत हो रहा होगा, तो कही ना कहीं है, दोनों भाईयो कि आपसी बात है, और मम्मी को लेकर बात हो रहा है, पावन सिंग, मम्मी को लेकर पूरा रंग चुका है और इसमें पवन सिंग के जो भाई हैं वो कहते हुए नजर आ रहे हैं कि तू सुधर जाओ भेड़ुआ है इस तरीके से कई सारे अपमानिज सनिक होता है जो अपमान सब्द होता है वो कहीं ना कहीं इस्तमाल किया गया है अक्षर सिंग को लेकर बोला गया है आमरपाली दूबे का भी नाम दिया गया है जिकरित उसमें आडियो में आ रहा है और खेसाडी लाली आदब का भी नाम आ रहा है रभी किशन का भी नाम आ रहा है तो कहीं न कहीं यह जो आडियो है अब मुझे लग रहा है कि यह पूरी तरीके से सोसल मीडिया पर और एक वार फिर से मुद्दा गरम होने वार है, लेकिन बिस्भास घातो पवंसीं के साथ हो चुका है, क्या ये सोची समझी साजी से किसी ने ओडियो वाइरल किया है, क्या उनके भाई ने किया है, कई सारी सवाल है, सोसल मिडिया पर गूंज रहे हैं, लेकिन जिसने भी ये वाइरल किया है, सवाल तो बनता है, क्या सुपरस्टार अपने स्टार्डम को नहीं बचा पा रहे हैं, कहते हैं कि हम सुपरस्टार है, हम फलाना है, डिम काना है, काहे का सुपरस्टार, आपके ऑडियो क्लिप इस तरीके से वाइरल होते हैं, हलाकि पुस्टी नहीं मैं कर आजकल वीडियो बहुत सारे मार्केट में आ रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि अपने स्टार जो है ना बोच्पुरी के तमाम बड़े सुपर स्टार जो है ना उनको अपने प्रस्टार लाइप को कंट्रोल करना पड़ेगा कि भाई वो मीडिया में नहीं चीज़े आनी चाहिए और वो सामने आएगी तो भाई हला होना ही होना है आप क्या सोचते हैं Pawel Star Pawen Singh के आर्डियो कलिप में है जिस तरीके से उनके भाई पवेंज संग से बाते कर रहे हैं, दूअर्थी में बाते हो रही हैं, जिस तरीके से अच्छा सिंग को लेकर कहा जा रहा है कि पैसे देखे के खतम करो मामला, तलाक वाला मामला, औरत वाला जो मामला चल रहा है, कई ना कई कई सारे चीजें हैं पूरा गोल मटोल जो दुनिया होती है ना जो पवल सिंग का जो पिछले दो साल का आप कॉंट्रोवर्सी देख लिजे कही ना कई वहीं से जो वहला कॉंट्रोवर्सी है वो पूरा का पूरा आपको इस आडियो क्लिप में सुनने को मिल रहा ह उसमें रवी किशान, खिशाडी लाले आदब सब को कही न कहीं इसमें किया जा रहा है तो मुझे लग रहा है कि जिसने भी ओडियो क्लिप बाइरल किया है उसके उपर पववन सिंग का लीगल एक्शन होना चाहिए लीगल बाते होनी चाहिए क्योंकि भाई मैटर कुछ जादा ही बहुत बड़ा होने वाला है आप क्या सोचते हैं और या फिर नहीं है दोनों भाईयों की बातचीत ओरिजनल है या फिर किसी ने फेक बना के बताया है कमेट बॉक्स में जरूर बताईएगा